हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू माई चैनल अर्थ मॉम देरादून मैं हूँ जोती और वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल पे चैनल में नहीं है तो चैनलों को सब्स्क्राइब करना बिलकुर मत भूला कीजिए साथ-साथ नीचे एक बल नोटिफिकेशन है इसको फड़ा-फड़ सहीट कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अप्लोड करूँगी आप सभी को इसका नोटिफिकेशन मिल इस पर्टिकुलर वीडियो के लिए आप लोगोंने कलमेर से रिक्वेस्ट करीजिए क्योंकि सब ने देखा होगा कि इस तरीके से हमारे सामने खेलते कुटते बच्चे तने बड़े हो गए हैं आज कि फिर उनको पनी जुबान और अपना लिहाज वो कही ना कहीं भूल ग और फर्ज मा का होता है जब मा बच्चे को कोई फर्ज या हक से नहीं डाट पारी नहीं बोल पारी तो फिर हम क्या बढ़िया सदे बट येस जितना सोशल मीडिया पर दिखाया जाएगा सिर्फ उतनी बात हम लोग अपनी वीडियो में करेंगे आई होप कि आप लोगों को पसंद भी आए कॉमेंट सेक्शन में आप लोग भी अपना पॉइंट अफ्यू शेर कर सकते हैं वैसे समझदार को इशारा काफी है मेरी वीडियो शुरू करने से पहले ही बहुत से लोग समझी गए होंगे कि रियाक्शन वीडियो में किस पर बनाने वाली हूं तो दोस्त मुलिख वोकी ही आप мнीट होती है और हम लोग भी एक ब्रहम में जीरे होते हैं और जब वर प्रहम का पर्दा हमारे सामने से हटा तो फिर दिल भी तूटता है और बुरा भी लगता है कि यार हम क्या सोच रहते और इंसान क्या से क्या निकला कुछ ऐसा ही हुआ है सरुज के साथ की इतना जादा प्यार, महबब, रिस्पेक्ट, सिंपथी उनको मिल रही थी इतनी जादा तारीफ उनके बच्चों की होती थी और उसके बाद अब की आज के बाद से मलिक फैमली से हमारा कोई लेना देना नहीं है आज के बाद से इस से हमारा लेना देना नहीं है लेकिन वो लेना देना खतम ही नहीं हो पा रहा है क्योंकि हमेशा से इनका पैटन है यह पहले फ्लो फ्लो में आके वीडियो डालते है और इसके बाद खुद को डिलीड भी गर देते हैं तो कल भी कुछ ऐसा ही हुआ और पिछली बार तो वीडियो देखना मेरे से स्किप हो गया था लेकिन यह जो कल डाला था ना एक छोटा सा शॉर्ट के फॉर्म में एक वीडियो वो मैंने देख लिया था क्योंकि वो वीडियो यहां पर डालने के स पहले हम उसे बच्चा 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 बोलते थे लेकिन अब हम बोलेंगे कि वह बच्चा नहीं है वह बड़ा हो गया है वह इतना बड़ा बच्चा हो गया है कि वह अब मां से क्या होता है वह ओडियोंस को सिखाने वाले हैं ओडियोंस को बताने वाला है कि मां से मां मां होती है मां से मामी होती है मां से मौसी होती है और सिर्फ जो रिष्टे मां से शुरू होते हैं वही मां की कैटेगरी में आते हैं उसके अलावा बुआ मां नहीं होती अंटी मां नहीं होती कोई कुछ नहीं होता मुझे तो लगता है कि हमने तो बच्पन से यही सीखा है औ जिसदिन माउने अपने बेटे को यह संसकार दे दियां कि बेटा दूसरे की बहन तुम्हारी बहन जैसी है तुम्हारी माँ जैसी है उस दिन अधिकतर क्राइम वही ख़तम हो जाएंगे आज यह बच्चा मा की definition नहीं समझ पा रहा है इनके हिसाब से जो अक्षर मा से दिल में कितनी जादा नफरत भरी हुई है कितनी जादा नफरत और कितने जादा इस समय पे मैं क्या बोलूं कि वो खुद भी नहीं समझ पार है मुझे लग रहा है कि अपनी मम्मी के कंट्रोल में ही ने क्यों कि आपने जब वीडियो देखी होगी ना तो लास्ट में जो बा पर आप इनकी ममी की शकल देखना वहां से पता जल रहा है कि मां की कंट्रोल में बेटा नहीं है वह ओ चुका है किसंदे यह सिख्छा किस ने दिए कि अगर डर्टरेटी contractor अगर डूह कोई भी कांड कर लो तो आपका कुछ और अदेण सक्तिक क्रिमिंद न बन सकते यह सिक्षा कोको पहुंच है इस मचेकलिवाल मुझे समझ मेनिं आ रहा है कि कुछ भी कर लो मैंने लेकिन चे Gleich करने की वज़े से अपकी मम्मी को सफर करना पढ़ रहा है थोड़ से उसकी चिंता कर लो इनको बुरा लगा कि मेरी मम्मी को गालियां दी और आपकी वज़े से जो अब आपकी मम्मी को गालियां पढ़ रही है उसके लिए क्या बोलना चाहेंगे आप समझ रहे हों अगर हरकतों कि वज़े से जो अपनी मम्मी को उनके संसकारों को इतनी गाली पड़ रही है उसका जिम्मेदार कौन हुआ फिर तो आपको भी सजा मिलनी चाहिए और रही बात इन्होंने यह बोला कि जब आपकी मा को कोई गाली देगा तो आपको कैसा लगेगा हमारी मा को कोई गाली देगा या किसी की भी मा को कोई गाली देगा बिलकुल बुरा लगता है हर बच्चे को बुरा लगता है लेकिन तब ना जब हमारी मा कुछ ना बोल रही बच्चों का बोलना तब ब deeply जब उनकी मा कुछ ना बोल पा रही हो सक्षम ना ओ लेकिन इनकी मम्मी आप लोगों को लगता औडियंस की वह सक्षम नहीं बोलने में वो जब सोशल मीडिया पर तड़ात्रम तड़ात्रम जवाब दे सकती हैं एक इनसान को एक इनसान की चरित्र की धजिया उड़ा सकती है, अपने घर की नंदों को मरने तक पर मज़बूर कर सकती है, उनके लिए उनके बेटे को स्टैंड लेने के जुरूरत ही नहीं है, क्योंकि उनकी मम्मी अल्रेड़ी ये चीज़े कर रही है, बच्चे तो औरों क बीवियां तो अर्मान की भी है, बच्चे तो सुनीता के भी है, बच्चे तो सपना के भी है, और आप ने भी उनको गाली दी, आपकी ममी ने भी उनको गाली दी, क्या उनमें से कोई बच्चा आके बोल रहा है कि क्योंकि हमारी मा को गाली दी तो हम भी गाली देंगे, नह नहां पे तो मुझे लग रहा है यह और डॉमिनेट हो रही है इनका बच्चा इन पे खुद और जाधा हावी हो रहा है जो चीज़े बोलना नहीं चाहती थी यह फिर भी हाथ जोड़के चीज़े संभालना चाहती है लेकिन इनका बेटा हाथ भी अपनी मा को जोड़ने नही कर सकते हो कुछ भी कर सकते हो मा की जो डाफिनेशन सीख चुके हैं इसका मतलब फिर तो किसी वी splash के लिए इनके दिल में प्यार और मान सम्मान रहेगा ही नहीं, जो मा से शुरू होते हैं सिर्फ वो रिष्टे रहेंगे, बागे किसी रिष्टे के लिए मान सम्मान नहीं रहेगा. बहुत बुरा लगा मुझे ये देखके कि मैंने क्या सोचा था और इंसान क्या निकला जिन बच्चों को हम महनती बच्चे बोलते थे कि यार इनके घर में इनके पापा की ये इस्थिती है तो बच्चे उस घर के बच्चे बहुत समय पे मच्योर हो जाते हैं बहुत जल्दी अर्ली एज में क्योंकि घर का गार्जन होता है बाप और अगर बाप दारू वगेरा के चकर में पड़ जाता है और उस घर के बच्चे बहुत जल्दी समझदार हो जाते हैं तो आज ये देखके ऐसा लगा कि एक तरफ सरोज के लिए एक तरफ कुवा दूसरी तरफ खाई एक पती से छुटकारा पाके दूसरी तरफ आई लेकिन बच्चा भी वही हाल करने वाला है इससे पहले भी बहुत बार इस बारे में बात होती थी कमेंट सेक्शन में कॉमेंट आते थे कि ये अपनी बेहन को भी मारता है अपनी मा को भी मारता है लेकिन आज का वीडियो देखने के बाद तो ये लग रहा है कि वाक्य में ऐसा होता होगा बिलकुल ऐसा होता होगा व इनके खुद के परिवार का यानि कि इनकी खुद की मा का इनकी खुद की बहन का और इनके खुद के छोटे भाई का वो समय दूर नहीं है वो समय दूर नहीं है कि आप जो घर गरस्ती छोड़ के यहां आये थे कि एक अच्छा भविश्य अपने बच्चों को दूंगी लेकिन बच्चों का भविश्य तो दिख गया और उसके बाद बहुत दिन से कालू भाया का वीडियो नहीं आ रहा है वो पता नहीं कहां गायब हो गई है उनकी अलग टेंशन यहां पर ओडियंस को हो गई है कि उनके बारे में उनके दोस्तों को भी नहीं पता जिनके घर में वो खाना खाया करते थे जिनके घर में वो वीडियो बनाया करते थे वो भी यह कह रहे हैं कि हमें भी नहीं पता last किसी के through उनका message यही आया था कि वो कहीं पे जा रहे हैं और बहुत समय के लिए जा रहे हैं और पता नहीं वो कब तक आएंगे और कब तक वीडियो बनाएंगे आखिर दिन दहाडे वो गायब कहा हो गए क्या हुआ है उनको किस जगे वो चले गए जहां पे वो कह रहे थे मैं घूमने जाओंगा तो घूमने वो अकेले निकल गया और उनका फोन भी नहीं मिल रहा है उनके friends ने बताया उनकी wife ने Q&A किया ता उसमें बताया कि उनका number भी नहीं मिल रहा है तो कालू भीया है कहां concern है कुछ अपने पती के लिए अपने पिताजी के लिए या फिर लड़ाई जगड़ों में ही अपना time waste करते रहोगे इनके पापा का आता पता नहीं है पिछले 5-7 दिन से उनका phone नहीं मिल रहा है वो कोई video vlog नहीं डाल रहे हैं उनके यारों दोस्तों को नहीं पता कि वो कहां चले गए हैं जहां पे किसी का कोई रिष्टा नहीं होने के बावजुद audience परेशान हो रहे हैं कि कालू भीया कहां चले गए और इनके बच्चो और इनकी बीवी को लड़ने से फुरसत नहीं है सामने वाला बंदा चुप हो गया है लेकिन ये लोग बार-बार पोक पर पोक कर रहे हैं कि बुआ मा नहीं होती ठीक है तुम्हारे लिए बुआ मा नहीं होती कि शायद तुमने यही सीखा होगा लेकिन ये दुनिया को मत सिखाओ, ये मा से मामी, ये दुनिया को मत सिखाओ योगि दुनिया में हमारे भारत वर्ष में तो यही सिख्षा दी जाती है और यही समझाया जाता है ये दूसरे की मा अपनी मा होती है, दूसरे की बहन अपनी बहन जैसी होती है और हर मा बहन के रिस्पेक्ट करनी चाहिए, फिर यहां तो अपने खुद के रिष्टे हैं, जब बच्चे धत से जादा बड़े हो जाते हैं, तो वहां पे फिर बड़ों को ही जुकना पड़ता है, क्योंकि हर किसी को अपनी इज़त प्यारी होती है, और वहीं पे सपना दी बच्चे की वहां, सबे बड़ा की जापश्य होती है, इनके अब अपनी जाओने सब बाते इज़ते होते हैं, उम्हें प्रोलईव फिर बच्ते हैं, पाते सौगुना सच है लेकिन यहां पर मुझे सिर्फ इस वक्त पे फिकर हो रही है एक तो कालू बया की वाक्षी में ऐसा लग रहा है आपके उनके उपर बहुत जूटे आरोप लगे बहुत जूटा बधनाम उने किया गया बहुत हद से ज्यादा जूटा बधनाम किया गय यह मैं यह भी बोल सकती हूँ लेकिन उनके उपर इतने ऐलेगेशन लगे गए और वो पीने के चक्कर में बधनाम होते चले गए बधनाम होते चले गए कुछ चीजों उन्होंने करी कुछ चीजों जो उन्होंने करी भी नहीं उनके लिए उन्हें बधनामी का टोकरा मिला और अब यहाँ पे परेशानी और टेंशन मुझे लग रही है सरोजी क्योंकि वो एक टॉक्सिक रिष्टे से बाहर निकल के अपने तीनों बच्चों को लेके आई और अब दूसरी जगे पर फस गई है क्योंकि जब बच्चा अपनी मा को डॉमिनेट करना शुरू कर देता है अपनी मा का कहना सुनना बंद कर देता है तो वहां से उस मा की जिंदगी खराबी होती है सुधरती नहीं है और शायद इसलिए कई वार अपनी वीडियो में वो बोलती भी थी कि जैसा पापा जैसा चाचा जैसा घानदान वही सब चीज़े आएंगी इसका मतलब कहीं ना कहीं उनका जो बिहेव है उनके बेटे का वो उसकी मा को भी परेशान करता है मा लास्ट वाले डाई लोग के फेवर में नहीं थी जैसे ही उसने लास्ट वाली वो बात बोलेें ना मैं दिल से ये निकाल दूँगा मैं कलेजा निकाल दूँगा कोई देखे तो देखे गाली को ये तो करे इसको भी गाली देने का शौक नी होता जब तक अच्छी व्लॉगिंग आती है कोई भी audience आपको बे मतलमें गाली नहीं देती है लेकिन हाँ अगर social media पर कोई गंदगी दिखाओगे तो वहाँ पे लोग विरोध करते हैं कि आपने ऐसे गंदा क्यों बोला आपने ऐसे गंदी चीज़ क्यों दिखाए कि आप लोग social media पर ये काम कर रहे हो अगर कोई चीज और nggak दिखेगी तो इनसान नहीं बोलेगा जब तक किसी को पता ही नी था कि यह लड़का कैसा है तब तक किसी ने गलत नहीं बोला लेकिन जिस दिन से पता चल गया कि यह कैसा है उस दिन के बाद आप कैसे उम्मीद करोगे सामने वाला आपको प्यार देगा नहीं दे पाएगा इज़त कमाने में बर्सों लग जाते हैं और इज़त कमाने में मिनट भी नहीं लगता वही हुआ है और नफरत से कभी भी किसी का दिल नहीं जीत सकते आप गुस लास्ट वाला सीन मुझे अभी भी याद आ रहे कि जैसी ही उसने बोला उसकी मा का चाहर अपने बेटे के तरफ था वह यू करती भी वहां से भागी है तो मा के कंट्रोल में आउलाद भी नहीं पहले तो पती भी नहीं था और अब मा के कंट्रोल में आउलाद भी नहीं अ हुआ उतना मैंने अपनी वीडियो के माद्धियम से बोला आप लोग भी कॉमेंट सेक्षिन में प्लीज इस मैटर पे बोलिए और अपने एंड पे गालियों से कुछ कुछ नहीं होता प्यार से समझाने की कोशिश कर सकते हैं कि अब मुझे टेंशन हो रही है और बेचारे माबाप के लिए सरोज के लिए और कालू के लिए अलाद इतनी बड़ी हो जाया ना कि वह दर ना जोड़ दे तो वहां पर माबाप के लिए परिशानिया खड़ी होनी चूरू हो जाती है वह पहला पड़ा होता है परिशानिया खड़ी होने का अब देखते हैं आगे-आगे क्या होता है यह वीडियो में यहीं पैयन करूंगी थैंक्स वर वाचिंग अर्थ मॉम देराद